घर का Front Elevation अगर अच्छा हो तो पूरा घर अच्छा लगने लग पड़ता है। तो आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि Front Elevation कैसे आप सस्ते में बना सकते हो, क्या-क्या सही मटेरियल आपके Front Elevation के लिए रहेगा, और इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी अपना Front Elevation design कर सकता है। और अगर डिज़ाइन करवाना है तो कितना खर्चा आएगा, क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है। ये वीडियो छोड़ दिया तो काफ़ी खर्चा आपका होगा और ना आपका Front Elevation अच्छा दिखेगा। तो कंप्लीट वीडियो देखो, 15 से 20 बातें बताऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। देखो, Front Elevation तभी सस्ता बन सकता है जैसे आपने प्लान बनाया, ठीक है, प्लान आपका बन गया है और उसके बाद आपको क्या करना है, उसी में Front Elevation करवा लेना है। कुछ नहीं है, मतलब 4 से 5 हज़ार रुपया खर्चा आता है Front Elevation के लिए। मतलब एक आपको थ्री डी वर्जन मिल जाएगा, टू डी उससे सस्ता रहेगा। तो उसमें क्या है, जैसे आपका प्लान रेडी हुआ, प्लान आपका बन गया, यहाँ ये आने वाला है, यहाँ ये आने वाला है, सिंगल स्टोरी है, डबल स्टोरी है। उसके बाद उसका जब आप एलिवेशन बनाओगे तो उसमें आपका खर्चा किस तरीके से बच सकता है कि जो मतलब माइनस प्लस किया जाता है, मतलब स्लैब आपकी ऊपर की बाहर निकल गई, जैसे ये शेप है लगा लो, सी शेप ये बनती है जो, ये तभी पॉसिबल है जब आपने प्लान बनाया और एलिवेशन बनाई, तभी आपका ये हो सकता है। आपने पहले सब कुछ बना लिया, फिर आपके दिमाग में आता है कि, अ, इसका Front Elevation बना लिया होता, फिर उसके बाद काफ़ी दिक्कत आता है और अच्छा सा आपका एलिवेशन नहीं बनता है। जब आपने प्लान बनाया था ये सी सेक्शन आराम से हो सकती थी, नीचे फर्स्ट फ्लोर की स्लैब बाहर निकाली प्लस की, ऊपर की भी प्लस की और साइड पे ब्रिक वर्क, और ये सी टाइप का या एस टाइप ये काफ़ी फेमस है और समय ट्रेंड में, और ये सबसे ईजी और सस्ता एलिवेशन बनता है अगर आप प्लान के साथ अपना एलिवेशन बना सकते हो। ठीक है, ये चीज़ें होती हैं, मतलब जैसे प्लान बनाया उसके बाद एलिवेशन करवा दोगे तो आपका काफ़ी खर्चा बच जाता है। और साथ ही साथ जैसे मतलब, अ, प्लान के बाद हमें स्ट्रक्चर की डिटेल लेनी होती है, तो स्ट्रक्चर की डिटेल, प्लान और एलिवेशन ये तीनों साथ साथ करना, नहीं तो दिक्कत आ जाती है। अगर आपने जैसे आपको लगता है आपने कोई पिक देखी या कहीं Front Elevation देखी कि मेरे को ऐसा घर बनाना है और आपने वो चूज कर ली, फिर आपको उसके हिसाब से प्लान भी एडजस्ट करना होगा। तो प्लान जब बन रहा है उस टाइम एडजस्ट हो सकता है, बाद में दिक्कत आती है। तो उस हिसाब से कहाँ बीम देना है, कहाँ क्या करना है, क्योंकि क्या होता है आप, आप स्ट्रक्चर की डिटेल लेते नहीं और आप प्लस कर देते हो, मतलब स्लैब बाहर निकाल दी और थोड़े टाइम बाद क्या होती है वो स्लैब झुक जाती है, क्योंकि उसको डिज़ाइन वैसे किया नहीं था। जो कैंटिलीवर बीम आना था जहाँ जो स्लैब बीम रहते हैं, क्या होता है कि जो स्लैब्स बाहर निकाली जाती हैं मोस्टली उसमें क्या किया जाता है, स्लैब बीम डाले जाते हैं कि बाहर ना नीचे दिखे ना ऊपर दिखे, तो वो पहले डिज़ाइन करना होता है। तो पहला पॉइंट यही है कि आपको जब भी Front Elevation करनी है अपने प्लान के साथ Front Elevation कर लो, क्योंकि जिस घर की कीमत 20 लाख रुपए अगर उसका Front Elevation अच्छा होगा तो वो 35 लाख रुपए का घर रीसेल हो सकता है या दिखता है। ये चीज पहली चीज है। दूसरी चीज, जब भी आपको जो मटेरियल यूज करना है वो लो मेंटेनेंस मटेरियल हो। लो मेंटेनेंस मटेरियल क्या हो गया, लगा लो, ठीक है, हम अपनी Front Elevation में क्या क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, मोस्टली मटेरियल रहता है एच पी एल शीट्स या A C P sheets, stone cladding या टाइल, मोस्टली यही इंडिया में यूज़ किया जाता है। तो जब भी आपको ये इनमें से कोई भी चीज़ यूज़ करनी है, लगा लो हमने कोई टाइल यूज़ की, तो टाइल इस तरीके का कलर चूज़ करो जिसकी मेंटेनेंस कम हो। क्या होता है, लोग मोस्टली मैंने 80 से 90 परसेंट घर देखे हैं जिनके Front Elevation में टाइल यूज़ की होती है, उन्होंने ऐसा कलर ले लिया होता है या ऐसा पैटर्न जैसे एक बारिश पड़ी पूरी डस्ट उसके ऊपर आ गई होती है। और ये तो है नहीं कि हर हफ्ते उसकी मेंटेनेंस करें, तो वो डस्ट या उसमें पानी की लाइंस वो दिखती हैं, वो बहुत ख़राब दिखती हैं। तो आपको टाइल का कलर एक चीज़ ध्यान देनी है। दूसरा, जो स्टोन क्लैडिंग की जाती है, स्टोन लगाया जाता है, स्टोन वाली टाइल्स, उसमें ऐसा पैटर्न देखने कि मिट्टी डस्ट फंसे नहीं। होता क्या, मिट्टी डस्ट पानी से छत से नीचे आती है, फंसती है, तो वो ख़राब दिखती है। तो मेंटेनेंस जिस चीज़ में बार बार करने पड़े तो वो मेरे ख्याल में सही नहीं है। दूसरी चीज़ें होती हैं, जैसे कुछ हम मिरर लगा देते हैं, शीश ग्लास लगा दिया आपने, प्लेन ग्लास लगाया, उस पर पानी आया तो वो दाग से बन जाते हैं। तो बाहर में एक ऐसी चीज़ें करनी है यूज़ जो लो मेंटेनेंस हो। ये मैं पहले आपको मेंशन कर देना है जो भी आपका Front Elevation design कर रहे हैं या खुद से आप लगवा रहे हो। नेक्स्ट चीज़ इसी में होती है प्राइवेसी। प्राइवेसी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब आप Front Elevation कर रहे हो, ठीक है, बालकनीज आती हैं Front Elevation में, मोस्टली आपने देखा होगा बालकनी के बिना कोई घर नहीं होगा। जब आपको बालकनी बनानी है तो प्राइवेसी का ध्यान रखना है। उसमें जो भी ग्लासेस लगेंगे प्लेन मत रखो, या जो भी रेलिंग यूज़ करते हैं वो पाइप्स की मत रखो, क्योंकि आप बाहर बैठोगे या जो भी नीचे बैठ रहे हो या कुछ सामान रखा है तो बाहर से अगर डायरेक्ट वो दिखते हैं अंदर, वो ख़राब दिखता है। आपको क्या करना है, प्लेन ग्लासेस मेरे ख्याल में मत लगाओ, इचिंग वाले लगाओ या कलर्स वाले लगाओ या पैटर्न्स वाले लगाओ, तो उससे क्या आपकी प्राइवेसी बची रहेगी। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है बजट। देखो पहले ही अपना बजट फिक्स कर लो कि दो लाख लगाना है, तीन लगा, लाख लगाना है, एक लाख लगाना है, और वही चीज़ आपको उसको अपना जो डिज़ाइन कर रहा है आपको उसको बता देना है। क्योंकि होता क्या है, देखो एक मटेरियल जो भी आपकी एलिवेशन में यूज होने वाला है ना, उसके पांच ऑप्शन होते हैं। एक ऑप्शन होगा लाख रुपए का, एक होगा पचास हजार रुपए का, एक बीस हजार रुपए का। देखने में वो सेम लगेंगे, सब चीज़ें क्वालिटी सेम होती है, बस आपको बजट बताया रहेगा तो जो आपका Front Elevation design कर रहा है वो उसी हिसाब से मटेरियल लगाएगा। आपने कहा है कि आपको इसको दो लाख के अंदर कंप्लीट करना है, तो वो टाइल उसी हिसाब से टाइल चूज करेगा, वो एसीपी शीट्स या एचपीएल शीट्स को नहीं करेगा। जो सेक्शंस होती हैं मोस्टली आजकल एमएस बॉक्स सेक्शन जो रहती हैं, जो वर्टिकल हो गए या आपके हॉरिजॉन्टल, ये यूज़ की जा रही हैं, तो ये उसका सेक्शन जो थोड़ा हल्का यूज़ करेगा, या आपके जो क्लैडिंग करेगा, स्टोन क्लैडिंग, वो सस्ती वाली करेगा। तो ये चीज़ें आपको पहले बतानी पड़ेंगी, क्योंकि ऑप्शन काफ़ी होती हैं, आपको कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है अपने डिज़ाइन में, बस वो ऑप्शन और बढ़ा देगा जो सस्ते में होगा, तो आपकी Front Elevation दिखेगी भी वैसी लग्जरी लुक वाली, लेकिन वो सस्ते में होगी। तो ये आपको बजट पहले तैयार करना पड़ेगा और मटीरियल का आपको रिसर्च कर लेना है। मतलब एक मटेरियल आपने कोई भी डिज़ाइन देखा, उसके बारे में पता करो कि ये मटेरियल है क्या, उसके पांच ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, तो वो लगाओ और सस्ती आपकी Front Elevation हो जाएगी और देखने में अच्छी हो जाएगी। ठीक है, ये चीज़ भी ध्यान रखना।
और जैसे मैंने कहा था स्ट्रक्चर की डिटेल मस्ट मस्ट लेना, क्योंकि जो छज्जे हम बाहर निकालते हैं, जहाँ जो स्लैब हमने कैंटिलीवर की हुई है, जहाँ जो हम पिलर्स देंगे तो वो लोड बढ़ा रहे हैं आपकी Front Elevation पे, स्लैब पे। तो छज्जे जो होते हैं तीन फीट से या चार फीट से ज़्यादा हुए तो उन पे लोड आया तो वो झुकना स्टार्ट हो जाते हैं, तो बाद में दिक्कत आती है। तो आपको स्ट्रक्चर की डिटेल Front Elevation के टाइम ही ले लेनी है। ये नहीं है कि आपने प्लान बनाया और Front Elevation बना ली, स्ट्रक्चर की डिटेल पहले जो पुराना स्ट्रक्चर है उसके हिसाब से आपको पहले क्या करना है, प्लान बनाना है, Front Elevation करनी है, फिर स्ट्रक्चर की डिटेल लेनी है, तो वो अच्छे से सब बैठ जाता है। तो ये चीज़ भी ध्यान रखना। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो गलती करते हैं लोग Front Elevation design करते टाइम, वो होता है कि डिज़ाइन कुछ इस हिसाब से हो जाता है, मतलब वो ये चीज़ें ध्यान में नहीं रखते कि पानी का या हीट का क्या प्रभाव पड़ने वाला है। कुछ छज्जे निकाल दिए, जब कुछ बालकनीज बाहर निकाल दी और जो स्लोप है वो थोड़ी अंदर की तरफ रह गई या स्लोप का इतना ध्यान नहीं दिया, तो बारिश जब पड़ती है पानी अंदर जा सकता है आपके डिज़ाइन में। मतलब डिज़ाइन कुछ इस हिसाब का हुआ, वहाँ पानी भर सकता है। अगर A C P H P L sheet है तो उनके अंदर पानी जाके जो सेक्शंस हैं उनको ख़राब कर सकता है। तो हमेशा जब भी Front Elevation design करवानी है या करनी है तो ये पानी का और धूप का मोस्टली ध्यान रखना ही रखना, क्योंकि दिक्कत आती आती है। होता क्या है, हम ध्यान नहीं देते कि आ, कि हमारी देखो कुछ सेक्शन, कुछ साउथ ईस्ट वेस्ट धूप का तो प्रभाव पड़ने वाला है, तो ऐसे मटेरियल कभी यूज़ नहीं करो जो क्या हो धूप से या ठंड से सिकुड़े या एक्सपेंड हो। एक्सपेंशन और कंट्रैक्शन मटेरियल में रहते हैं तो वो ख़राब होने के चांसेस होते हैं, कलर फेंड होते हैं। तो मटेरियल जब चूज़ करना है, पानी और धूप को ध्यान रख के चूज़ करना कि आज नहीं, एक महीना नहीं, दो साल नहीं, तीन साल बाद भी उस स्ट्रक्चर को वैसा ही दिखना चाहिए। तो वो मस्त चीज़ होती है कि मटेरियल वो करो जिसका कलर फेंड नहीं हो, जब पानी अंदर नहीं आए, डिज़ाइन प्रॉपर से करवाना। और एक बहुत अच्छी टिप्स मैं आपको दूंगा, जब भी Front Elevation अपना डिज़ाइन करो, जो आपकी बाउंड्री वॉल होती है, नीचे आपका गेट और बाउंड्री वॉल लगने वाला है, वही कलर्स वही शेड्स आपकी Front Elevation में दिखनी चाहिए। तो उससे क्या होता है, पूरा सिमेट्री बन जाती है। अगर सिमेट्री नहीं रहेगी ना तो आंखें ना मतलब आगे पीछे होती है, नीचे कुछ और दिख रहा है ऊपर कुछ, तो वो अच्छा नहीं लगता। एक सिमेट्री आपके अगर उसमें Front Elevation में रहती है तो वो सबसे अच्छी लग्जरी लुक लेती है, मॉडर्न लुक देती है। नहीं तो वही पुराने वाला नीचे कुछ और यूज़ किया है, ऊपर कुछ और यूज़ किया है, कलर्स, पाइप्स, पैटर्न्स ये हमेशा सिमेट्री के हिसाब से रहेंगे तो बहुत सुंदर दिखते हैं, नहीं तो दिक्कत आएगा। तो मैं कहूँगा बाउंड्री वॉल के कलर, भले गेट का कलर ब्लैक है तो आपका कुछ सेक्शन में भी आपके Front Elevation में कुछ ब्लैक रहना चाहिए, ग्रेइश रहना चाहिए और लाइट कलर रखो। जितने लाइट कलर आपके Front Elevation में रहेंगे उतना मॉडर्न लुक उसमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट चीज, लाइट की तरफ बहुत ध्यान देना। दिन में तो आपका Front Elevation धूप के कारण सब कुछ अच्छा दिख रहा है, जब अंधेरा होता है लोगों ने अगर लाइट पे फोकस नहीं किया तो वो Front Elevation दिन की रह गई, रात को कुछ नहीं दिखेगा। तो लाइट मस्ट करनी है। इस समय ट्रेंडिंग के प्रोफाइल लाइट्स, तो प्रोफाइल लाइट सस्ती पड़ती है, कुछ ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, उनकी लाइफ भी ज़्यादा अच्छी है। तो प्रोफाइल लाइट का पूरा मतलब यूज़ करो अपनी एलिवेशन में। आप सी बना सकते हो, जो भी मतलब प्रोफाइल लाइट यूज़ करनी है, ये हो गई प्रोफाइल लाइट। और आपको वॉल वॉशर, मतलब जो चार चांद लगा देते हैं आपकी Front Elevation में, वो होते हैं वॉल वॉशर। वॉल वॉशर काफ़ी पैटर्न के आते हैं, बाउंड्री वॉल में भी यूज़ करो, नीचे बाउंड्री वॉल में वॉल वॉशर रहेंगे। और आपका जो वर्टिकल सेक्शन रहेगी, घर में एक वर्टिकल सेक्शन रहती रहती है एक दीवार, तो उसमें भी वॉल वॉशर अगर आप तीन चार यूज़ कर देते हो तो क्या चांस चांस लुक लगेगी आपकी। तो मेरे ख्याल में लाइट पे फोकस कर लेना, प्रॉपर लाइट होनी चाहिए। वॉल वॉशर और प्रोफाइल लाइट यूज़ करो, बीच में थोड़ी बहुत light warm white light use करते हो तो बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। और साथ ही साथ जो आपने विंडोज़ यूज़ की हैं वो मिरर वाली विंडोज़ रहेंगी, तो उसमें अगर अंदर से वार्म लाइट लगती है, ऑन होती है, कर्टन साइड होते हैं, बहुत सुंदर दिखता है। तो थोड़ी बहुत विंडोज़ भी दो जो प्लेन ग्लास में रहे, भले एल्यूमिनियम यूज़ करो कोई दिक्कत नहीं है, वुडन करने की जरूरत नहीं है। एल्यूमिनियम की विंडो रहेगी, बीच में ग्लास रहेगा और ये बीच में मिक्सचर रहेगा प्रोफाइल लाइट और वॉल वॉशर का, बहुत सुंदर लुक आपको देखने को मिलेगी। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो जो आप कम जो बजट की जैसे मैंने बात की थी Front Elevation के लिए, तो उसी हिसाब से बजट बनाओ कि आपकी टाइल में और प्लास्टर में जो ग्रुप कटिंग होती है, टाइल प्लास्टर में ग्रुप कटिंग और स्लैब में प्लस माइनस किया हो तो उसी में आपका अगर हो जाए तो बहुत अच्छा बजट रहता है, ज़्यादा महंगी कॉस्टली नहीं पड़ती है। जब आप क्या करते हो, आप स्टोन क्लैडिंग भी यूज़ करते हो, एच पी एल शीट या ए सी पी शीट्स, टाइल्स, जब मिक्सचर हो जाता है ना ये मॉडर्न चीज़ों का, तो तो थोड़ा खर्चा आपका बढ़ जाता है। एच पी एल शीट और ए सी पी शीट को छोड़ देना, टाइल उसकी या यूज़ करो, या प्लास्टर में ग्रुप कटिंग करो। और जो आपकी रेलिंग रहती है उसमें भी आप पैसे बचा सकते हो, क्योंकि आजकल मॉडर्न लुक में क्या हो गया, एमएस की रेलिंग बहुत चल रही है। गेट और आपकी बालकनी की एमएस रेलिंग होगी तो वो बहुत सुंदर लुक देती है। ग्रेश पेंट रखोगे तो वो अच्छा लगता है। जो हमारी ग्लास और इसकी स्टील की रेलिंग रहती है वो आपको 1600 से 1800 पर स्क्वायर फीट पर आरएमटी पड़ती है, तो वो सस्ती पड़ती है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान देनी पड़ेगी। और जो भी मटेरियल यूज़ करो इस तरीके से उसको दीवार पे चिपकाना है कि बार बार मेंटेनेंस नहीं पड़े। जो जैसे टाइल हम लगा रहे हैं या स्टोन हम लगा रहे हैं, केमिकल से लगाओ, सीमेंट और जो सैंड का मिक्सचर बना के लगवाती हैं वो थोड़े टाइम गिरने लग पड़ती है, तो ये चीज़ भी ध्यान देनी है। वीडियो लंबी हो गई है, इस पर पार्ट टू जो जो चाहता है वो कमेंट करना, मैं मटेरियल भी ले आऊँगा, क्या क्या मटेरियल है, और एक दो डिज़ाइन दिखाऊंगा उसको कैसे डिज़ाइन करना है। बस आपके कमेंट की देरी है। और ये वीडियो को ध्यान रखोगे तो आपका एक से दो लाख रुपए बच जाता है Front Elevation में। अभी मैं लेता हूँ अलविदा, थैंक यू गाइस।